जो अगस्त पाँच 2019 को हमारे साथ किया उसका जवाब देंगे ही देंगे। और इस बार इलेक्शन में यहाँ की आवाम डट के हजारों की तादाद में उसका जवाब देने निकली है। सिंगल माइंडेड फोकस है National conference का, BJP को यहाँ से बाहर निकाल। में कहते हैं छकराउन, अपना वोट छकराया। छकराया मतलब चार घर एक टीम को वोट करेंगे, चार घर दूसरी टीम को, पांच घर बीट दूसरी पार्टी को। इलेक्शन के दिन यहाँ की आवाम सरेआम अपने बैलेट के जरिए दफनाएगी इस जमीन में, जम्मू और कश्मीर की जमीन में ये BJP के ख्वाब दफनाए। मिनिस्टर की, उसकी, होम मिनिस्टर की, चीफ मिनिस्टर की, डिफेंस मिनिस्टर की तारीफों पे तारीफ हो रही है। तो आप समझ लीजिए यहाँ प्रेस फ्रीडम कुछ है ही नहीं, यहाँ प्रेस का कोई नामो निशान नहीं है। अब मैं
घर की दहलीज से निकलते हुए इंसान तब गूंगा हो जाता है जब उसे इंग्लिश ज़बान का इल्म न हो। यह महसूस करते हुए खादिम ज़हूर और उसके साथियों ने इंग्लिश बूस्टर नामी वो किताब तरतीब दी जिससे आपके शगुफे कलील वक्त में इंग्लिश ज़बान सीख सकते हैं। इस किताब में तजुर्बाकार जवानों ने इंग्लिश ज़बान के वो तमाम उसूल दर्ज किए जिनको पढ़कर हमारे बच्चों के अंदर इंग्लिश ज़बान का फ़हम मजबूत होगा। हर एहसास को समझने के लिए अब इंग्लिश ज़बान ही वाहिद हल है, इसलिए इंग्लिश बूस्टर किताब में उर्दू के अलावा कश्मीरी तर्जमा भी मौजूद है। स्क्रीन पर मौजूद नंबर से राब्ता करके किताब एक सौ निन्यानवे रुपये में हासिल।
जम्मू कश्मीर में अगर सियासत की बात की जाए तो हाल ही में National conference यानी कि रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ की जानिब से जो है एक न्योता आया है और इस न्योते में शामिल किया गया जितने भी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के रिप्रेजेंटेटिव है उनके नाम जो है वो बाज़ाब्ता तौर लिखे गए हैं। अब आपको बता दूं यहाँ से दर्शाता ये क्या दर्शाती है आखिरकार ये लिस्ट जो निकली है इसमें तमाम लोग ये सोच रहे हैं शायद इलेक्शन जो है वो जल्द आने वाले हैं और रीजनल पार्टी जो है अपने इलेक्शंस को लेकर तैयारियाँ कर रही हैं। इसी सब पे हमारे साथ बातचीत करने के लिए जुड़ी है National conference की spokesperson Ifra जान। सबसे पहले मैम आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सीधा सवाल रहेगा, क्या ये हम समझे इस लिस्ट निकलने के बाद कि National conference को इस बात से आगाह किया गया है और अंदरूनी खबर निकल के सामने आ रही है कि इलेक्शन जो है वो जल्द जम्मू कश्मीर में होने वाले हैं, इसलिए जो है ये लिस्ट निकाली गई है?
National conference जो है इलेक्शन के लिए तैयारी नहीं करती है, क्योंकि National conference 24/7 ground पे रहती है। ये वो पॉलिटिकल पार्टियों को तैयारियां करनी पड़ती हैं जो पॉलिटिकल पार्टियां जो हैं अपने आ, सरकारी बंगलों में बैठे होते हैं और सरकारी बंगलों से उनको न्योता आता है कि अब आप अपने गांव चले जाइए। National conference का पंद्रह लाख का कैडर है जो गांव-गांव, शहर-शहर में 24/7 काम कर रहा है। तो these two things have nothing to do with each other. अगर अब आपका सवाल रहेगा तो कि ये है क्या, पहली बात तो National conference के पास हमेशा से कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्जेस रहते हैं। कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्ज का मतलब है कि इस कॉन्स्टिट्यूंसी में अवाम के जो भी मसाइल होंगे, अवाम का जो भी दुख दर्द होगा, अगर National conference की तरफ से फर्स्ट पर्सन जो होगा, जो उस दुख दर्द को बांटने वाला होगा, ये ये इंसान है। क्या तो ये कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्जेस जो है अवाम की, उस कॉन्स्टिट्यूंसी के अवाम की दुख दर्द बांटने के लिए जिसको National conference ने चुना हुआ है। मैंडेट जो होता है, जिसकी टिकट की बात कर, आप करना चाहते हैं, वो एक अलग चीज होती है, वो पॉलिटिकल पार्टी डिसाइड करती है जिस दिन इलेक्शन का बिगुल बजता है। अब आप कहेंगे कि आपने ये लिस्ट आज क्यों निकाली? National conference के पास ये लिस्ट पहले से रहती है, हमारे पास हमेशा से कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्जेस रहते हैं, लेकिन चूंकि डिलिमिटेशन कमीशन जो अभी हाल ही में हुआ था, उस डिलिमिटेशन कमीशन में क्या हुआ था कि कॉन्स्टिट्यूंसीज की अफरा तफरी की गई थी। एक कॉन्स्टिट्यूंसी को काट के उधर, दूसरी कॉन्स्टिट्यूंसी को काट के उधर, तीसरी कॉन्स्टिट्यूंसी को काट के पता नहीं किधर। तो जो BJP ने ये तबाही कॉन्स्टिट्यूंसीज में मचाई थी, इस वजह से जो हमारा ग्राउंड कैडर था, जो हमारी जम्मू और कश्मीर की अवाम थी, वो दुश्वार थी। वो हमारे पास आते थे National conference की सीनियर लीडरशिप के पास, और अवाम हमको कहती थी कि इस कॉन्स्टिट्यूंसी में हमारा वन पर्सन कौन है जिसके पास हम जाएं। चूंकि डिलिमिटेशन के बाद कॉन्स्टिट्यूंसीज चेंज हो गई, इसीलिए आज एक दो कुछ महीने बाद उस पे आ, सोच करने के बाद, डिलिब्रेशन सुनने के बाद, लोगों के मशवरे सुनने के बाद ये लिस्ट बनाया गया कि किस कॉन्स्टिट्यूंसी में कौन सा इंसान जो है जो इस कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों की देखभाल करेगा, कैडर की देखभाल करेगा, वहां की आवाम के दुख दर्द में शामिल होगा। चूंकि पुरानी कॉन्स्टिट्यूंसियां जो हैं वो डिलिमिटेशन में तोड़ी गई थी और अब चूंकि ये नई कॉन्स्टिट्यूंसियां बनाई गई हैं, इनमें नए कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्ज होने चाहिए।
खैर, आपसे ये भी सवाल रहेगा, एक ख़बर निकल के सामने आई जिसमें ये बताया जा रहा है कि आने वाले वक्त में अगर चुनाव होता है तो भाजपा सरकार ये दावा करती है पचास से पार हम लेंगे, तो National conference इस नज़रिए को किस तरीके से देखती है?
भाजपा को वोट एक ही सूरत में मिलेगा अगर कश्मीर की आवाम जो है दो सूरतों में मिलेगा। एक सूरत अगर कश्मीर की आवाम ने B team, C team, D team, E team को वोट किया, बेसिकली अपना जो वोट है वो कंसोलिडेट नहीं किया, और जिसको कश्मीरी में कहते हैं छकराउन, अपना वोट छकराया। छकराया मतलब चार घर एक टीम को वोट करेंगे, चार घर दूसरी टीम को, पांच घर बी दूसरी पार्टी को। उस सूरत हाल में BJP का चांस बनता है। दूसरी सूरत हाल, दूसरी सूरत हाल वो होगी अगर जम्मू और कश्मीर के अवाम इलेक्शन के दिन वोट डालने नहीं निकलेगी, क्योंकि BJP का कैडर तो निकलेगा। अगर हम लोग सो गए, अगर हम लोगों ने शोंग डाली, इन्हीं दो सूरतों में BJP जो है इलेक्शन जीत सकती है, लेकिन दोनों सूरतें जो है नहीं हो सकती हैं। मैं बताती हूँ क्यों। क्योंकि जम्मू और कश्मीर की अवाम ने आज ठान ली है कि जो अगस्त पाँच दो हज़ार उन्नीस को हमारे साथ किया गया उसका फैसला BJP को।
यहाँ की आवाम वोट के ज़रिए, बैलेट के ज़रिए आने वाले इलेक्शन में जब भी होंगे उसमें देगी। ये इलेक्शन जो है डेवलपमेंट तो होगी ही होगी, जितनी डेवलपमेंट National conference ने की है उतनी किसी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं की है, मैं ये दावे से कहती हूँ। आप गिना लीजिए कौन सी जगह है, मैं गिनाती हूँ कौन सा इंस्टीट्यूशन हमने नहीं बनाया है। बहरहाल डेवलपमेंट तो करेंगे ही करेंगे, यहाँ के लोगों के रोजगार के लिए काम करेंगे ही करेंगे, जो यहाँ के लोगों के मुतालबे हैं उनको सामने रखेंगे ही रखेंगे। लेकिन सबसे अहम बात, जो अगस्त पाँच 2019 को हमारे साथ किया उसका जवाब देंगे ही देंगे। और इस बार इलेक्शन में यहाँ की आवाम डट के हजारों की तादाद में उसका जवाब देने निकली है। इसीलिए जो ये BJP के ख्वाब हैं, पचास पार, साठ पार, सत्तर पार, इन BJP के जो ये ख्वाब हैं, मैं आपको दावे से कहती हूँ कि ये ख्वाब इलेक्शन के दिन यहाँ की आवाम सरेआम अपने बैलेट के जरिए दफनाएगी इस जमीन में, जम्मू और कश्मीर की जमीन में ये BJP के ख्वाब दफनाए जाएंगे।
आपसे ये भी सवाल रहेगा, अगर इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शंस में इस बार जो है आज़ाद डेमोक्रेटिक पार्टी भी होगी, यानी डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी भी हिस्सा लेगी, तो डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी के भी बड़े बड़े दावे हैं, लोगों का रोज़गार, लोगों की ज़मीनों की हिफाजत, तो National conference किस तरीके से देखती है डीएपी को?
देखिए, National conference हम लोग किसी और पॉलिटिकल पार्टी पे टिप्पणी नहीं करते हैं। National conference जो है हमारी लड़ाई BJP के साथ है। At this point in Jammu and Kashmir अगर आप देखेंगे BJP की गोदी मीडिया किसको 24 इंटू सेवन अटैक करती है? National conference को। सरकार की सेंट्रल एजेंसियां किसके घरों पे छापे लगाती हैं? National conference पे। हमको, हम किसके खिलाफ BJP की government B team, C team, D team, E team, F team खड़ी कर रही है? National conference के खिलाफ। क्यों? क्योंकि BJP समझ चुकी है कि यहां जब तक National conference रहेगी तब तक BJP का यहां नामो निशान होगा नहीं। तो ये जो इस टाइम की बात है ये BJP वर्सेस National conference है और National conference वर्सेस BJP है। ये जम्मू और कश्मीर में इस टाइम की सिचुएशन है। तो इसमें वो पार्टी क्या कर रही है, वो पार्टी क्या कर रही है, we not going into it. हमारा सिंगल माइंडेड फोकस है National conference का BJP को यहां से बाहर निकालना।
मैम, हर एक सा, ये सवाल जो है जो मैं आपसे करने वाला हूँ, मैं हर एक लीडर्स को करता हूँ। जम्मू कश्मीर की सहाफ़त की अगर बात की जाए तो सहाफ़ी जितने भी अगर वो कोई अवार्ड जीतते हैं तो उन्हें अब्रॉड जाने से रोका जाता है। किस तरीके से देखेगी National conference इस चीज़ को?
देखिए, ये तो शर्मनाक बात है, लेकिन मेरे लिए ये कोई सरप्राइज नहीं है। मैं आपको बताती हूँ क्यों। जब भी हमारे जर्नलिस्ट, जो हमारे प्रेस के भाई बहन थे, वो जब National conference का वक्त था, मैं नहीं कहती हूँ हम लोग परफेक्ट थे, मैंने कभी दावा नहीं किया कि National conference परफेक्ट है, मैंने कभी दावा नहीं किया National conference से कभी कोई गलती नहीं हुई है, ये मैं दावा नहीं कर रही हूँ। लेकिन मैं कह रही हूँ रियलिस्टिकली अगर आप देखें, प्रेस, आपको कैसे पता चलता है कि प्रेस की फ्रीडम कितनी है? आपको पता चलता है प्रेस की फ्रीडम जब आप किसी भी जगह का अखबार उठा के देखेंगे या न्यूज़ चला के देखेंगे। अगर ये अखबार वाला, ये जर्नलिस्ट बेखौफ तरीके से अपनी कहानी, सरकार के खिलाफ वाली कहानी जनता तक और आवाम तक पहुंचा रहा है, आप समझ लीजिए यहाँ प्रेस फ्रीडम अच्छा है, परफेक्ट नहीं है, अच्छा है, डिसेंट है। अगर आप अखबार उठाएंगे या टीवी खोलेंगे, आप देखेंगे कि जो हमारे जर्नलिस्ट भाई बहन हैं वो सिर्फ सरकार की तारीफें कर रहे हैं ऊपर से नीचे तक। डिवकॉम की फोटो, फलाना की फोटो, डीसी की फोटो, इसकी फोटो, उसकी फोटो, एसपी की फोटो, डीएसपी की फोटो, देखिए जी कितने अच्छे काम कर रहे हैं सरकार की, या अगर कल को होंगे कोई भी गवर्नमेंट तो आ, या सीएम की, प्राइम मिनिस्टर की, उसकी, होम मिनिस्टर की, चीफ मिनिस्टर की, डिफेंस मिनिस्टर की तारीफों पे तारीफ हो रही है, तो आप समझ लीजिए यहाँ प्रेस फ्रीडम कुछ है ही नहीं, यहाँ प्रेस का कोई नामो निशान नहीं है। अब मैं आवाम से गुजारिश करती हूँ कि जब National conference दौर में थी, दौर हुकूमत में थी, आप छोड़ लीजिए 2009, 2008 में करीबन हम प्रॉपरली हम लोग आए, आप तब से जो है अखबार, आज ही के दिन का अखबार उठा के देख लीजिए जावेद साहब, आज ही के दिन का जो मेन मेन अखबार यहाँ घूमते हैं ना, आज ही के दिन के अखबार उठाइए। जब आप वो अखबार देखेंगे ऊपर से नीचे तक जर्नलिस्ट हमारी सरकारों को लताड़ते थे। अच्छी बात है, करना चाहिए, जर्नलिस्ट का काम होता है। इधर ये कमी रह गई है, उधर ये खामी है, इधर ये खामी है, उस स्कूल में ये खामी है। अब आज का अखबार उठा के देख लीजिए, ऊपर से नीचे तक सरकार की तारीफ। तो ये जो हमारे जर्नलिस्ट को बाहर जाने से रोका जा रहा है, ये सरप्राइज आपको क्यों मिल रहा है? क्या जब आप सुबह सुबह अखबार उठाते हैं आप समझ नहीं पाते हैं जर्नलिस्टों की हालत क्या है? आप समझ नहीं पाते हैं कि जर्नलिस्टों का गला घोंटा गया है? ये क्या सना इरशाद मत्तू को बाहर जाने नहीं दिया गया? ये आप तब समझ, आपको तब समझ आई ये बात? हमको तो हर रोज समझ आती है जब अखबार उठा के हम देखते हैं। हमको तो हर रोज उस जर्नलिस्ट के दिल का खौफ दिखाई देता है जब वो हजारों की पेजेस पे तारीफें कर रहा होता है इस सरकार की। हम तो ये कब से देख रहे हैं, कब से बोल रहे हैं।
खैर, जिस तरीके से अगर बात करें, जिस जिस तरीके से जो है सियासत चल रही है, जिस तरीके से जो है हुक्मनामे आ रहे हैं और या फिर इलेक्शंस को लेके कहीं ना कहीं बातचीत हो रही है, इसी सब पे हमारे साथ बातचीत करने के लिए Ifra Jan थी जो कि National conference की स्पोक्स पर्सन है। मज़ीद हमने इनसे बात की और जानने की कोशिश की कि हालातों को किस नज़रिए से देखती हैं और जिस तरीके से National conference की जानिब से लिस्ट निकला है वो इन्हें किस नज़रिए से देखती हैं। मज़ीद देखते रहिए the Typewriter Javed Khan के साथ।